हेलो दोस्तो नमेशकार तो फिलाल इस वड़े को स्टार्ट कर लेते हैं सब्सक्राइब हम लोग आ चुके बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के उपर लास्ट वाला वीडियो हम लोगों ने देखा था जहापे कौटर वन के अच्छे रीजल्ट हम लोगों को देखने को यापे मिले हैं जिसके चलते हैं वो कंपणी कल के दीन शायत से अच्छे-कासा परफॉर्मंस देकर उपर यहापे जा सकते हैं इससे रिलेटेड हम लोग ने बात यहापे की थी अभी इस वीडियो कि अगर हम लोग यहापे बात करें मज़ा नहीं आया मतलब लिटरली दम नहीं है मैं अगेन आप लोगों को यह कहना चाहूंगा जैसे कि मैं बार-बार कहता हूं कि रिटेल नेस्टर में एक प्रॉब्लेम होती है और वो होती है दोस्तो जल्द बाजी यहस बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर जल्द बाजी में गलती कर लेते हैं जैसे कि किसी company के number अच्छे लगे तो जबरदस वो मतलब भाग कर उसको खरीदने की कोशिश करते हैं बिना सोचे समझे बाकी factors को चेक के रहे बिना वैसे किसी company के number अगर खराब आते तो immediately वो ये भी सोचते आरे चलो अभी तो ये number खराब मतलब company बरबाद हो गई तो ऐसी कोई बात नहीं दोस्तो किसी company के उपर ताला नहीं लग जाते हैं एक बार number खराब होके yes company के उपर ताला लग सकता है अगर company multiple times खराब number दिखाती होंगी तो तो इस difference को हम लोगों ने आपे समझने हैं इसका मैं बहुत बार आप लोगों को simplified manner में example देते रहता हूँ कि एक अच्छा क्रिकेटर अगर कभी कबार एक बार score नहीं कर लेता है इसका आरते नहीं कि वो खतम हो गया करके right होता है हर किसी के life में bad पैच आता है वैसे हर किसी company के भी numbers में कभी ना कभी खरा भी हम लोगों को देखने को मिल जाती है पर जैसे Warren Buffett जी ने इस सवाल का जवाब दिया था हम लोगों ने क्या check करना होता है yes company के average number check करने होते है कि अगर आप companies के पीछले 10 quarter के number देखो 5 quarter के number देखो होगा उसमें कोई ना कोई एक दो quarter ऐसा रहेगा कि company के number अच्छे नहीं होते है तो यह हम लोगों ने check करना होते है वरना क्या हो जाएगा कि अच्छे companies भी आप लोग कभी एक बार quarter खराब number आ गया तो आप उनको भी बेज दोगे तो यह गलती आपसे होनी नहीं चाहिए इसलिए average number देखना बहुत important रहता है वरना मैं आपको stock market का कोई भी company उठा कर देख लेना उसके कभी ना कभी quarter के number खराब आये है बहुत ही खराब भी आये है quarterly yearly भी खराब आये है ऐसे number भी आये है बट still वो आज टॉप पे है क्यों कि जैसे मैंने का कि average number देखने होते है तो यह सबसे main important point है दोस्तो जो कि आप लोगों को ने आपे समझना है यहाँ पे इस video में मैं बात करने वाला हूँ कि अभी के quarter के हिसाब से कि company के number वाकई में खराब है दोस्तो मतलब आप चाओ तो उनको घटिया number भी बोल सकते हो और उसमें से जो companies में बताने वाला हो उसमें से दो company तो बहुत बड़े दिगज companies है और एक तो portfolio का भी part है बट जैसे मैंने आपको का कि average number देखना होता है तो यही जितना introduction था important आप लोगों को सिखाने के हिसाब से उतना काफी था तो चले अभी आ जाते उन company के number के उपर पहली company है Arnav Fashion Limited वैसे देखा गया तो इस company के बारे में ज़्यादा हम लोग कोई study नहीं करते बट जैसे मैंने का कि number जब आते है तो पढ़ने में क्या बुरा ही है आप लोगों कोई खुद से self assessment करने का मौका मिल जाता है company के number rate कर लेना समाझ आ जाते है company की yearly quarterly दोनों numbers ठुके हुए है literally तो ऐसे companies के number में कोई strength नहीं है हमें बिल्कुल फसना नहीं कि कल परसो अगर यहाँ पे तेजी भी आ जाए अगर आपको numbers पढ़ने के बाद लगता है कि yes यह company के number अच्छे नहीं है तो फिर अच्छे नहीं है तो फिर उसके बाद अगर तेजी भी हो जाए तो blindly जाके उस भीड में भागना नहीं है आपने मेरे इस बात को सुनकर आपने भी अपना conclusion यह नहीं बोलना चाहिए कि मुझे भी अच्छे नहीं लगे आपने पहले वो numbers पढ़ने चाहिए उसके बाद आपका जो opinion रहेगा वो आप ड्रॉक कर सकते हो बट इतना कह सकता दोस्तो company की quarterly yearly दोनों numbers में कोई भी strength नजर नहीं आ रही है तो अरना फैशन देखा गया तो usually यहापर हम लोग को कमजोरी नजर आनी चाहिए long term के भी सबसे एंड कल भी अगर यह पिट गया तो अच्छी बात रहेगी मतलब usually market ने भी उसी चीज़ को पकड़ लिया करके हलाकि यह बोलना गलत बात है क्योंकि market जो कहे नहीं आ रहा है तो हम लोग कह सकते हैं और भी पिटाई यहापर हो सकती है तो आप लोगोंने समल कर यहापर रहना चाहिए देन दोस्तों second company की अगर हम लोग यहापर बात करेंगे और हम प्रोप्टेक लिमिटेड करके यह जो company इसके बारे में भी हम लोग ने कभी पढ़ लग सकता है कभी भी बड़ी हैमरिंग हो सकती है कभी भी बेर कार्टेल भी यहापर हो सकता है और आप देख सकते हैं यह जो companies रहते हैं दोस्तों यह बहुत ही छोटे companies रहते हैं माइक्रो कैप कमपनी का कभी भी मतलब जोरदार गिरना यहाप पॉसिबल मतलब बहुत इजी रहता है क्योंकि कमज़ोर नमबर है ना एंड माइक्रो कैप है तो ऐसे company में easily लोग क्या कर लेते हैं फट्टाफट प्रॉफिट बुकिंग कर लेते हैं तो डेफिनिटली यह company कभी भी इस तर से यहाप जोरदार गिर सकती है तो अगर आप चाहो तो इस company को क्या कर सकते हो येस चाहो तो यहाप ज़रू study कर सकते हैं वैसे देखा गए अगर आप इस channel को follow करते हैं हम लोग fundamentally quality stock की बात करते हैं बट येस जब भी quarter के number आते हैं हम लोग ऐसे companies को भी थोड observe करेंगे मेरे इस अब से ये नीचे जाना चाहिए इतना कुछ strength नजर नहीं आ रहा है numbers week है अब भी चाहो तो इन companies को study कर सकते हो next अगर हम लोग यहापर बात करेंगे दोस्तों यहापर फार्मा laboratory से related हम लोग यहापर एक company देखने को मिल रहा है आज की दिन वैसे तो गिरत देखने को मिला है और वैसे तो गिरना ही चाहिए क्योंकि company के number में कोई भी strength नहीं है so during the market number आये है जो इसके कारण यह लगबग 5% गिरा है circuit लगा है तो ऐसी बिल्कुल भी बात नहीं है number after market ही यहापर आये है so definitely यहापर वैसे तो यह circuit basically देखा गया तो continue आपर रहना चाहा आपने खुद note करना चाहिए आपको number कैसे लगे and उसके बाद reaction चेक करना चाहिए कि market में maximum लगों को इनके number कैसे लगे है so अभी तक जितने भी तीनों companies में आप लोगों को बताई है बहुत ही poor number से दोस्तो normal हलके full के ऐसे poor number नहीं बहुत ही घटिया number से आप चाहो तो ऐसा भी बोल सकते हो so definitely in companies में जो अगर कभी buy mistake अगर तेजी भी आ गई तो टिक पाएगी कि नहीं उसके ओपर भी बहुत बड़ा question mark रहेगा कभी भी बड़ा profit booking होके आप इन companies में अटक सकते हो so ये बात आप लोगों को पता होनी चाहिए ये सारी बाते में numbers के हिसाब से आप ल इसे companies के number आता है में हमेशा ready रेता हूँ and company के income में कोई दिक्कत नहीं है yes वही problem दोस्तो खर्चे expenses इतने ज्यादा expenses इतने ज्यादा expenses हो चुके numbers खराब नहीं है दोस्तो लिटरल धज्या उड़ चुकी है numbers की अगर मैं यहाप बात करू तो definitely मुतिलाल उसवाल बहुत देख लेते बाजार को इनके प्रती number के से लगे हाला कि थोड़ा टफ रहता है ऐसे numbers को यहाप पर पढ़ना इंटरप्रेट करना बट एक overview जो में नहीं है यहाप पर किया है जैसे में आप लोग को बताया कि बड़ी company है एक flat-ish type भी अगर number दिखा देती तो में खुश यह यहाप पर हो सकता था बट company के numbers में literally बहुत ही जादा हम लोग को कमजोरी नजर आ रही है और यह stock markets related business है आप सब लोग को पता है multi अलग-अलग इसमें finance services में यह involved है और अलग-अलग type की services यह provide करते है बट देखा गया तो हम लोग जरूरी आपर कह सकते disappointment मेरे हिसाब से मैं expect करना था थोड़ा बहुत तो ही यहाप इन्होंने अच्छा करना चाहिए बट वैसा कुछ भी देखने को आप नहीं मिला है एक मिड़क टाइप की एक company मोतिला लोसवाल सो definitely कल बाजार इसके प्रती क्या reaction दिता है यह देखना interesting रहेगा personally मैं उस category में आना चाहूंगा जो ब यह company आपे आती है तो यह point कोई आप लोगों को पता होना चाहिए यह कोई बरबाद होने वाली company नहीं है बट येस इस वक्त के जो numbers यह यह जो पारी company ने खेली है बहुत ही disappointed पारी थी बहुत ही खराब performance इस company आमें दिखाया है next बात करेंगे दोस्तों तो South India paper mill limited येस आज क दिन तो गजब भागा है साड़े तीन पसेंट से भी जादा भागा है अभी ये तेजी कितना टिक हैगा पता नहीं क्यूंकि company के number literally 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 खराब है तो ऐसे numbers जो आ जाते तो पता चल जाता है दोस्तों ये जो तेजी बनती है ना ये टिकाओ तेजी नहीं रहती है ये कुछी चोटे company है 200-200 करोड का market cap ultimate चोटी companies है इसलिए दोस्तों जैसे मैं आप लोगों को बता है ता बहुत से लोग पूछते सरे आप micro cap companies बता है दोस्तों इतना easy नहीं है micro cap में आपको बताना चाहूंगा 10 अगर बता दू ना 10 भी नहीं बोलना चाहिए अगर मैं आपको 50 बता द देख लेते हैं mid cap देखते हैं micro cap में बहुत ही कम रहते हैं क्यों दूबने की chances बहुत ज़्यादा रहते हैं मतलब ऐसा भी हो सकते हैं साथ बार अच्छा करें एक बार खराब and company की धज्या उड़े तो इसलिए मैं आपको कहता हूं कि micro cap companies में रहना यह बहुत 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 challenging रहता है एक दिन कभी भी कोई भी खबर आ सकते हैं और company मतलब literally band बच सकती है ऐसी चीज़े बहुत बार हुई है ज़रू अगर आप चाओ तो इन चीजों को study कर सकते हैं South India paper mill की बात करें बहुत ही खराब नंबर से दोस्तों देख लेते कल के दिन usually धज्या तो उननी चाह कि yes ये एक ऐसी company जो की 200 रुपे से हम लोगों के पास है ADF Food Limited and ये कमाल की company average की बात करें average मतलब मैंने आप लोगों को जो पहली कहानी बताई Warren Buffett जी की ये भी उसी category में आने वाली company है मतलब बहुत लगातार अच्छा number इस company ने दिखा है बट yes इस वक के जो numbers है literally मुझे तो बहुत ज़्यादा disappointment डेखने को आपे मिला है मतलब खराब तो ही right बट थोड़ा मैं अच्छा मतलब थोड़ा से flatish type performance expect कर रहा था बट वो missing मुझे नजरा रहा है ये मैंने अपने हिसाब से बात किये दोस्तों में again केना चोगा market का reaction कुछ भी हो सकता है तो इसलिए कहता हू तो ये देखे ये देड़ हजार करोड का market cap है केवल small cap type की company है तो ऐसे company में गिरावट के chances ऐसे number के प्रती जादा रहते तो अगर आप चाओ तो इस company को भी study आपे कर सकते हो company again कहना चांगा दूस्तों average company का performance बहुत शांदार यापे रहा है बट ये वाले जो Q1 के number है मुझ unfortunately हम लोग आपे कह सकते हैं मुझे ये company के number फिलाल तो इतने अच्छे आपे नहीं लगे तो sir क्या इसमें से exit करें वो exit करने नहीं करने वो completely आप condition रहेगा बट yes average हिसाब से अगर मैं बात करू तो company definitely अच्छा है पता अंजली के साथ इनका अच्छा का सा tie-up हम लोगों को international market में European market में देखने को मिल राइड as a distributor so company तो अच्छी है बट में बार बार जो जैसे में रिपीट किया कि इस वक्क के number ADF food के disappointment वाले देखने को आपे मिले है तो दोस्तो जितनी में important बात ही थी सारी cover कर ले वीडियो अच्छा लगे तो like and share कर देना इंडिमेट अकांड अभी तो open नहीं के है तो link नीचे description box में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल free of cost मिल जाएगी आपका नाम कौन सा account अपने link के तुर open के एगी comment section बता देना तो अफते बर के अंदर अंदरे सारी वीडियो से आपनेंको free of cost प्रोवाइड कर दे जाएगे so that's it thank you very much दो we will be meeting आरनेक शुडियो तब तक के लिए bye bye